बच्चों triangle of maximum area that can be inscribed in a given circle of radius R है ना, सर्कल का रेडियस जो है वो फिक्स है, तो उसमें अपन जो ट्राइंगल बनाएंगे जिसका एरिया मैक्सिमम है ना उसको देखते हैं। बच्चों मान लो ये सर्कल है, ठीक है। अब बच्चों मान लो आपने एक कॉर्ड बनाया है ना, ये कॉर्ड है आपका ए बी, ठीक है, this is the chord A B. अब बच्चों कोई भी पॉइंट आप ले लो इस सर्कल पर, ठीक है ना, और इस तरह से लो कि आपका जो एरिया है वो मैक्सिमम हो जाए। तो आप ध्यान से देखो, यहाँ पर देखते हैं बच्चों, मान लो आपने पॉइंट यहाँ पर लिया, ठीक है, यूँ करके यूँ करके, है ना, तो बच्चों आपने जो परपेंडिकुलर डाला इस तरह से आएगा, या पॉइंट आपने यहाँ पर लिया ऐसे करके, फिर आपने वहाँ से यहाँ परपेंडिकुलर डाला, या फिर आपने पॉइंट यहाँ पर लिया सी पॉइंट है ना, यहाँ से परपेंडिकुलर डाला। तो बच्चों आप देख सकते हो कि आपका जो परपेंडिकुलर है वो जो है वो सबसे ज़्यादा कब होगा, आप इधर से जा रहे हो, इस तरफ से जा रहे हो तो भी परपेंडिकुलर का वैल्यू बढ़ता जा रहा है, इधर से जाओगे तो भी परपेंडिकुलर का वैल्यू बढ़ता जा रहा है। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू जो आपने इस पॉइंट से डाली है ए बी लाइन पर, वो कब मैक्सिमम होगी, जब ये पॉइंट जो है ना सिमेट्रिकली प्लेस्ड होगा on the arc about A B, यानी कि ए और बी इक्वल होंगे। यहाँ से आपने डाला परपेंडिकुलर और ये ठीक मिड पॉइंट पर होगा, क्योंकि ये चीज़ और ये चीज़ अगर बराबर है तो ये पार्ट और ये पार्ट क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। ये आर्क लेंथ बराबर तो ये लेंथ और ये लेंथ भी बराबर, ठीक। तो बच्चों ट्राइंगल क्या आएगा, आइसोसेलेस आएगा ना, इस बात को एक बार दोबारा दिखाता हूँ, ठीक है, ऐसे करके। और बच्चों यहाँ से जो आपने परपेंडिकुलर डाला वो आपका क्या हो जाएगा, ए बी के मिड पॉइंट पर आएगा, ठीक, ये आ गया है ना। अब बच्चों क्योंकि ये ये लाइन जो है ये आपकी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ए बी के, तो वो एक डायमीटर होगा और सर्कल का सेंटर ओ बोल देते हैं वो यहाँ पर। बच्चों इसको अपन ने इस पॉइंट ए से जोड़ दिया, कोई एक एंगल आप थीटा मान लो, ये मान लो चाहे ये मान लो, ठीक है, ये एंगल थीटा आ गया। बच्चों ये आपका सर्कल का रेडियस are है, ठीक है, ये भी यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। बच्चों हाइट कितना हो जाएगा, हाइट हो जाएगा R plus R cos theta, ठीक है, और जो बेस कितना हो जाएगा, टू are sine theta, ठीक है। तो half of base into height, half of two R sine theta multiplied by R plus R cos theta. बच्चों यहाँ पर टू से टू काट दो, ठीक है। बच्चों आपको एक जादू दिखाऊं ए एम जी एम से, तो साइन थीटा कितना हो जाएगा बच्चों, two sine theta by two multiplied by cos theta by two multiplied by two cos square theta by two. बच्चों लिख लो तो डन कर देना, प्लीज़ राइट डन अगर आपने लिख लिया तो। बच्चों ए एम जी एम से मैं मैक्सिमम मिनिमम कैसे करता हूँ, ध्यान से देखना। हम्म, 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 आर का वैल्यू दे रखा है क्या? हाँ, triangle of maximum area that can be inscribed in triangle. अरे मैक्सिमम एरिया बच्चों सिमेट्रिक सबसे फिगर होगा ना तभी आपका आएगा, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल आ जाएगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल और रेडियस are है, साइड लेंथ पूछा है यहाँ पर, इक्विलेटरल इक्विलेटरल, तो मैं साइन रूल से निकाल देता हूँ। A upon sine A is equal to कितना आ जाएगा, टू आर।
बच्चों ए कितना आ जाएगा, two R into sine sixty root three by two, two R into root three by two कितना आ जाएगा, रूट थ्री आर, है ना। वैसे तो ये ऑप्शन दिख गया है, ठीक है, पर ठीक है कर लेते हैं, अब यहाँ तक आए हैं तो ठीक है, फ़ायदा ही होता है, है ना, किसी चीज़ से कोई नुकसान नहीं होता है ज़्यादा करने से, ठीक है। तो बच्चों मैं कह रहा था ए एम जी एम है, तो बच्चों आप कॉस की पावर देख रहे हो तीन है और साइन की पावर कितनी है, एक है। तो ए एम जी एम इस तरह से लगाया कि बच्चों sine square theta by two है ना, ये एक बार लिखा, और cos square theta by two, cos square theta by two, cos square theta by two, ये अपन ने तीन बार लिखा। और बच्चों इनका सम जो है मुझे कांस्टेंट रखना है, तो upon three upon three upon three. क्या आपको दिख रहा है क्या इन क्वांटिटीज़ का सम जो है, इन क्वांटिटीज़ का सम जो है वो कितना है, फिक्स है, कांस्टेंट है, और ये ग्रेटर देन इक्वल टू होगा, A M greater than equal to G M. बच्चों sine square theta by two, sine square theta by two into cos square theta by two upon three का क्यूब की पावर वन बाई फोर। इतना लिखने की ज़रूरत नहीं थी वैसे, ठीक है। बच्चों आपको ये एक्सप्रेशन प्रकट होता हुआ दिख रहा है क्या? क्या आपको ये वाला एक्सप्रेशन यहाँ पर प्रकट होता हुआ दिख रहा है? आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, वैसे मैंने ज़्यादा लिख दिया है, पर आप सिंपली ये देखें कि ये क्वांटिटी हमेशा इससे कम है, वन बाई फोर से कम है, तो मैक्सिमा कितना हो जाएगा, वन बाई फोर। और मैक्सिमा आएगा कब, जब ए एम जी एम में मैक्सिमा या इक्वालिटी कब आती है, जब आपकी सारी क्वांटिटीज बराबर होती हैं। Sine square is equal to cos square by three. बच्चों tan square theta by two अपने को वन बाई थ्री दिख रहा है, ये अपने को वन बाई थ्री दिख रहा है, ठीक है। थीटा बाई टू कितना आ जाएगा, थर्टी डिग्री, भाई थीटा कितना आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री, ठीक है। थीटा बच्चों सिक्सटी है, ठीक है, थीटा सिक्सटी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि R into R square into sine theta into one plus cos theta, ठीक है। तो जो सिक्सटी है तो कितना आ जाएगा, रूट थ्री बाई टू और थ्री बाई टू, तो R square root three by two multiplied by three by two, तो three root three by four आ रहा है, और थीटा सिक्सटी आ गया तो ख़त्म ही हो गया बच्चों, है ना। थीटा सिक्सटी है तो इक्विलेटरल आ ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये एंगल सिक्सटी है तो ये थर्टी हो जाएगा, और ये बच्चों अगर सिक्सटी है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा सिक्सटी, ये वन ट्वेंटी हो जाएगा, ये एंगल भी सिक्सटी आ जाएगा, है ना, ठीक है। तो आइसोसेलेस ट्राइंगल और ऊपर से अगर मान लो वर्टिकल एंगल अगर आपका सिक्सटी आ रहा है तो इक्विलेटरल हो गया। वैसे इतना करने की ज़रूरत नहीं थी, आप यहीं पर आप सवाल खत्म हो जाता है ना।